हाय एवरीवन, तो बच्चों इस वीडियो में मैं आपको जो आपके फाइनल Practical होता है मार्च को, ठीक है, मार्च को लग जाते हैं आपके फाइनल Practical, ऐसे लग जाते हैं पाँच छः तारीख से, और फरवरी में आपकी डेट शीट आ जाती है। तो फाइनल जो Practical होता है आपका मार्च को, तो उसमें क्या होता है, उस दिन क्या दिया जाता है लिखने को, क्या करवाया जाता है, क्या नहीं, वो सारा मैं इस वीडियो में बताऊंगी। और ये जो वीडियो है ये सभी के लिए फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर, लेकिन फ़र्स्ट ईयर वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनको पहली बार Practical करने में मतलब उनको थोड़ा डर होता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा, तो थोड़ी सी मुश्किल होती है। लेकिन फिर फ़र्स्ट ईयर में पता चल जाता है कि इस तरह से होता है Practical. फिर सेकंड और थर्ड ईयर में इतना वो डर नहीं लगता और इतनी मतलब तैयारी पहले से रहती है फिर सब कुछ की, ठीक है, टेंशन नहीं होती इतनी फिर। तो मार्च में, ठीक है, फाइनल Practical होने से पहले जो फिज़िक्स वाले टीचर हैं वो आपकी Practical फ़ाइल एक बार पहले चेक कर लेते हैं, ठीक है। फरवरी में आपका मतलब वाइवा लिया जाता है एक दिन फिक्स। मैंने बताया जो पार्ट वन वीडियो है ना, इससे पहले वाली जो पार्ट वन है उसमें मैंने बताया है कि फरवरी मंथ में आपका एक दिन फिक्स किया जाता है। उस दिन आपकी Practical फ़ाइल को देखा जाता है कि आपने उसको चेक करवाया है, साइन ने करवाई है कि नहीं करवाई है, आपने Practical कितने किए हैं, फिर साथ में आपका वाइवा होता है और आपको Practical भी दिया जा सकता है उस दिन वैसे करने को, एक आधा भाई इसको करके दिखाओ, तो ये आपके टीचर पे डिपेंड है। तो उसके बाद फिर कुछ दिनों के बाद जो आपके वो फाइनल लग जाते हैं फिर Practical एग्ज़ाम। तो जो आपका फाइनल Practical होता है वो होता है मॉर्निंग और इवनिंग में, ठीक है। आपकी दो बुक्स होती हैं फिज़िक्स की, टू बुक्स होती हैं। पहली बुक का होगा मॉर्निंग में, दूसरी बुक का होगा आपका इवनिंग में, ठीक है। एक ही दिन में होता है आपका Practical, सेकंड ईयर में भी थर्ड ईयर में भी इस तरह से दो दो बुक के होती हैं फिज़िक्स की। नॉन मेडिकल हो आप तो आपका क्या होता है, फिज़िक्स होता है, केमिस्ट्री होता है, मैथ, दो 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 सब्जेक्ट तो लगने ही लगने हैं इनके, तो इनके Practical होंगे, दो बुक के लगेंगी। तो मॉर्निंग में फर्स्ट बुक कोड किस तरह से होते हैं, one zero one, one zero two, तो वन ज़ीरो वन का आपका मॉर्निंग में हो जाएगा, वन ज़ीरो टू का आपका इवनिंग में हो जाएगा, ठीक है। मॉर्निंग टाइम आपका होता है दस बजे से एक बजे तक, इवनिंग टाइम होता है आपका दो से पाँच बजे तक। और जो फिज़िक्स के Practical होते हैं ये तो बड़ी जल्दी हो जाते हैं, मतलब दस मिनट का काम है फिज़िक्स का Practical. ये दस मिनट का काम भी उनके लिए है जिन्होंने खुद Practical किए होंगे क्लास में प्रैक्टिस।
उनके लिए दस मिनट का काम और बच्चों के लिए नहीं होगा दस मिनट का काम जिन्होंने बैठे रहे ऐसे ही और दूसरों के लगे हैं कॉपी पेस्ट करने प्रैक्टिकल और हो गया। उनको बड़ी मुश्किल होती है उस दिन फिर, और डांट भी पड़ती है टीचर से फिर। तो जब आप सुबह है आपका मॉर्निंग टाइम, ठीक है, पहले डेट शीट देख लो आप, स्क्रीन पे है ये ये मेरे पास BSc 3rd की है। तो इस तरह से होती है आपकी डेट शीट आई होती है। फ़र्स्ट ईयर के लिए क्या होगा, one zero one, one zero two इस तरह से कोड होंगे और कुछ नहीं होगा अलग। सेकेंड ईयर के लिए two zero one, two zero two बस, और थर्ड ईयर के लिए three zero one, three zero five, three zero four, जो भी आपके सब्जेक्ट कोड होते हैं, जो भी आपके कॉलेज ने बुक्स लगवाई होती हैं, उस तरह से जो है आपकी डेट शीट होती है। अब सब कॉलेजेस का अपना अपने बुक्स हैं पढ़ाने की, अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, कोई कुछ पढ़ाता है, कोई कुछ पढ़ाता है, लेकिन फ़िज़िक्स के प्रैक्टिकल जो होते हैं वो सेम ही होते हैं। वैसे मतलब सेम नहीं होते पर मतलब कि होंगे प्रैक्टिकल, मतलब यही चीज़ें होती हैं ना, एक्सपेरिमेंट अपरेटस वगैरह जो भी है तो वो। तो जैसे मॉर्निंग टाइम है आपका दस बजे, तो नाइन थर्टी पे आप पहुंच जाएंगे वहाँ पे, ठीक है, नौ तीस पे। तो वहाँ पे आपसे साइन करवाई जाएगी, मतलब अटेंडेंस ली जाएगी आपकी। तो अटेंडेंस ली जाएगी, मतलब आने से पहले वहाँ पे सिग्नेचर करवा देंगे जो होते हैं वहाँ के एल ए, लैब असिस्टेंट, तो वो वहाँ पे आपसे रोल नंबर वाइज सिग्नेचर करवा देंगे। उसके बाद आप अपनी सीट्स पे बैठ जाओगे, ठीक है। इस तरह से होते हैं वो बड़े बड़े टेबल्स, इधर बैठेगा कोई, इधर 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 ऐसे। फिर आ जाएगा आपका टीचर क्लास में, फिर आप रोल नंबर वाइज बैठे होंगे। वैसे रोल नंबर वाइज भी नहीं बैठाते, लेकिन चलो जो भी है, लेकिन सबको ना अलग-अलग प्रैक्टिकल दिया जाता है, ठीक है। अगर वैसे ऐसा भी होता है ना कि दो बुक के हैं आपको, लेकिन दोनों बुक्स का एक में एक प्रैक्टिकल फाइल में ही करवा दिए, मतलब पाँच या छः प्रैक्टिकल बस, तो उसी में से आपको दिए जाएंगे। ऐसा कोड नहीं देखा जाएगा, ये तो जस्ट फिर ऐसे ही होगा आपका भी मॉर्निंग इवनिंग में ये कोड था, सेकंड में ये होगा। लेकिन जो मतलब आपकी प्रैक्टिकल फाइल में प्रैक्टिकल करवाए हैं, छः प्रैक्टिकल करवाए हैं ना, तो छः में से कोई भी आपको प्रैक्टिकल दे दिया जाएगा। आपको छः के छः प्रैक्टिकल आने चाहिए, याद होने चाहिए। प्रोसीजर को छोड़ के सब कुछ पढ़ना है, प्रोसीजर नहीं दिया जाता। तो चलो जो भी है, सबको ना अलग-अलग प्रैक्टिकल दिए जाएंगे। फर्स्ट बेंच को कुछ, मतलब फर्स्ट बेंच नहीं, फर्स्ट वाला उसको अलग दिया जाएगा, दूसरे वाले को अलग दिया जाएगा, तीसरे वाले को अलग दिया जाएगा, एक प्रैक्टिकल दिया जाएगा। फिर आपको एक्सपेरिमेंट बोलेंगे, क्या करना है आपने, मतलब दे दिया जाएगा एक। फिर उसके बाद आपको बोलेंगे कि अपरेटस लिखो, सर्किट डायग्राम लिखो, थ्योरी लिख लो या वर्किंग फार्मूला, मतलब थ्योरी होगी जिस प्रैक्टिकल की ना छोटी सी, तो वो लिख देनी। अगर ज़्यादा बड़ा है थ्योरी वाला तो उसको थोड़ा सा शॉर्ट जैसा कर देना और पर लिख देना थ्योरी, ठीक है। थ्योरी लिख लेनी है, ठीक है, दो तीन चार पाँच लाइन की। फिर उसके बाद ऑब्जर्वेशन टेबल बना देना। फिर ये बोलेगा टीचर भाई इसको लिखो ना। फिर उसके बाद टीचर के पास ले जाएंगे, टीचर बोलेगा मेरे पास लाना है लिख के, मुझे चेक करवाना है। फिर वो साइन करेंगे ऑब्जर्वेशन पे, भाई टेबल बना लिया। फिर बोलेंगे कि प्रैक्टिकल करो। फिर आप जाओगे प्रैक्टिकल करने, फिर रीडिंग लोगे, फिर वो टीचर को दिखानी है भाई मैंने इस तरह से लिए रीडिंग, मतलब प्रैक्टिकल को मतलब एक रीडिंग लेनी बस फर्स्ट, उसको बताना कि भाई इस तरह से ली मैम, मैम को बुला के करना पड़ेगा या सर जो भी है उनको बुला के करना पड़ेगा, भाई आओ देखो भाई इस तरह से मैंने ये किया प्रैक्टिकल। फिर वो देखेंगे कि हाँ इस तरह से करके यही वैल्यू आई, तो वो वापस से साइन करेंगे। फिर बोलेंगे करो अब आगे खुद, मतलब करो आगे इसको कंप्लीट। फिर आप दूसरी तीसरी दो तीन रीडिंग ले लोगे, जितनी मतलब रीडिंग्स आपने लेनी है। तीन कर रीडिंग काफ़ी होती हैं वैसे, तीन कर काफ़ी होती हैं। अगर कोई ज़्यादा बड़ा प्रैक्टिकल है जिसमें ज़्यादा रीडिंग की ज़रूरत है तो उतनी लेनी है। उसके बाद क्या करनी, कैलकुलेशन कर लेनी, रिज़ल्ट, प्रिकॉशन, और हो गया आपका पूरा कंप्लीट प्रैक्टिकल। कैलकुलेशन के लिए आपने कैलकुलेटर ले लेना है, ठीक है। फर्स्ट ईयर में ही ले लो कैलकुलेटर, ऐसा है कि सेकंड ईयर में भी काम आएगा, थर्ड ईयर में भी काम आएगा। कैलकुलेटर जो होता है वो अलाउड होता है, नॉन साइंटिफिक होना चाहिए। इस तरह से देखो ये होता है, इस तरह का कैलकुलेटर अलाउड होता है, क्योंकि इतनी ज़्यादा कैलकुलेशन होती है तब होता है जल्दी प्रैक्टिकल और ठीक ढंग से कैलकुलेट होता है, नहीं तो आप हाथ से करने लगोगे बड़ा टाइम लगेगा, गलत भी वैल्यू निकल सकती है। तो ये कैलकुलेटर ले लेना है। थर्ड ईयर में अगर आपका न्यूमेरिकल मेथड सब्जेक्ट होगा तो वो कैलकुलेटर पे बेस्ड है, उस टाइम भी काम आ जाएगा, ऐसे भी काम ही आ जाएगा। तो कैलकुलेटर ना हमेशा सब बच्चे लेना, जो भी इस वीडियो को देख रहा है कैलकुलेटर लेके जाना है, कैलकुलेटर लेके जाना है, अपना खुद का लेके जाना है, ठीक है। कैलकुलेटर ले जाना और जल्दी से प्रैक्टिकल करना और बिल्कुल अच्छी तरह से करना। फिर ये लिखने के बाद आप चले जाओगे टीचर के पास, यहाँ पे बैठा होगा टीचर आगे जैसे, तो यहाँ से चले गए टीचर के पास, यहाँ पे रखा होगा आपके लिए चेयर।
जो भी होता है बैठने के लिए, तो वहाँ पे आप दे दोगे कि मैंने ये कर दिया। फिर जो प्रैक्टिकल आपको दिया होगा लिखने को उसका वाइवा होगा, मतलब दो तीन कर क्वेश्चन पूछेंगे, ज़्यादा में नहीं पूछते, लेकिन आपके टीचर पे डिपेंड है, वो ज़्यादा भी पूछ सकता है, ठीक है। वैसे दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला तो बोलेंगे कि इलेक्ट्रॉन एजेक्ट क्यों होते हैं वहाँ से, मतलब वहाँ पे वो मतलब लाइट गिरी तो इजेक्ट क्यों हो इलेक्ट्रॉन, इस तरह से पूछ सकते हैं। उसको पूछ सकते हैं आपको कि इसको क्या बोलते हैं, what is this, क्या है ये, है ना। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन छोटी छोटी बातें पूछेंगे और कुछ नहीं। और डेफिनेशन पूछ सकते हैं, सिलेबस से भी पूछ सकते हैं। अगर आपका जो टीचर है प्रैक्टिकल करवाने वाला वही आपका सब्जेक्ट टीचर है ना, मतलब जो क्लास में पढ़ाता है आपको बुक, वही सेम टीचर है दोनों जगह, तो वो आपको सिलेबस से भी पूछ सकता है थोड़ा सा, मतलब बुक का कि भाई ये क्या है, तो उस तरह से। तो दो तीन क्वेश्चन पूछेगा। वाइवा आपका एक बार होगा, ठीक है, मॉर्निंग में जिन जो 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 प्रैक्टिकल कर देते हैं ना जल्दी जल्दी उनका वाइवा हो जाता है। फिर एक टाइम होगा वाइवा, जिन्होंने मॉर्निंग में दे दिया है वाइवा उनका इवनिंग में नहीं होगा। और बाकी तो टीचर पे डिपेंड है, वैसे एक बार ही लिया जाता है वाइवा। अब आपके कॉलेज के टीचर पता नहीं होंगे ऐसे कि नहीं, लेकिन एक बार लिया जाता है वाइवा और हो गया। और जिस टाइम ना आप वाइवा देने जाओगे अपना प्रैक्टिकल करने के बाद, तो उस टाइम टीचर आपकी प्रैक्टिकल फ़ाइल एक बार वापस से चेक कर सकता है कि आपने चेक करवाई थी कि नहीं करवाई थी, ठीक है। वाइवा लेते टाइम आपकी प्रैक्टिकल फ़ाइल को देखा जा सकता है। वो अब आपके टीचर पे डिपेंड है सब कुछ, कि वो देखेगा दोबारा कि फेब्रवरी मंथ में देख ली थी तो वही काफ़ी काफ़ी थी, ठीक है। फिर वाइवा देना और अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल रखी होगी नीचे, ऐसे सब रखते हैं अपनी प्रैक्टिकल फ़ाइल से एक जगह, वहाँ से प्रैक्टिकल फ़ाइल उठानी और चलते बनना। फिर आना इवनिंग के टाइम दो बजे, मतलब वन फोर्टी फाइव पर आ जाना। और जब आप मॉर्निंग का प्रैक्टिकल करके चले आओगे तो बाहर बैठ जाना कहीं पे, लाइब्रेरी में बैठ जाना, ग्राउंड में बैठ जाना, जहाँ मर्जी बैठना होगा। तो फिर जो इवनिंग का उस प्रैक जो जितने प्रैक्टिकल बच गए, मतलब छः प्रैक्टिकल थे ना, एक प्रैक्टिकल आपको दे दिया, अब जो पांच प्रैक्टिकल बचे उनमें से ही आपको दूसरा प्रैक्टिकल दिया जाएगा, कोई भी दे सकते हैं, तो उनको पढ़ लेना। वाइवा तो होगा नहीं, हो गया जिसका है होना था, जिनका नहीं हुआ मॉर्निंग में उनका इवनिंग में होगा, तो उनको पढ़ना पड़ेगा वाइवा के लिए। वैसे बेटर है कि मॉर्निंग में वाइवा दे दो, इवनिंग में फिर दस मिनट में प्रैक्टिकल किया और चले गए घर को। तो फिर वो जो पांच प्रैक्टिकल बच गए उसमें से आपको दूसरी बार वैसा ही सेम टू सेम होगा। इवनिंग में आप जाओगे बैठोगे, आपको उन छः प्रैक्टिकल में से एक जो दे दिया मॉर्निंग में वो नहीं दिया जाएगा, दूसरा दिया जाएगा। दूसरा दिया।
उस तरह से होगा। अपरेटस लिखना, circuit diagram, theory, observation, teacher की साइन करवानी, फिर एक रीडिंग लेनी, फिर वो दिखानी भी हाँ इस तरह से ली मैंने, उस पर साइन होगी टीचर की। उसके बाद कैलकुलेट करना कैलकुलेटर से, और रिज़ल्ट लिखना, प्रिकॉशन लिखनी। और ये सब तभी होगा जब आपने खुद प्रैक्टिकल किए होंगे क्लास में और पढ़ के गए होंगे प्रैक्टिकल, तब कि लिख लिख के करने हैं ये भाई किस तरह से ऑब्जर्वेशन टेबल बनता है। बार बार प्रैक्टिस करनी है एग्ज़ाम से पहले, कि बार बार लिख के भी अपरेटस ये है, इसका सर्किट डायग्राम इस तरह से बनेगा, बार बार प्रैक्टिस करके होता है बिल्कुल अच्छी तरह से काम, तब बैठती है दिमाग में फिट बात, फिर नहीं होती गलतियाँ, फिर नहीं मिलते कम नंबर। तो ये था वन टाइम, ठीक है। फिर इवनिंग में आप प्रैक्टिकल दोगे, दस मिनट का काम हो जाएगा। कितने बजे फ्री हो गए? तीन बजे हो गए फ्री, दो बजे से प्रैक्टिकल, तीन बजे ख़त्म। जितनी जल्दी जो प्रैक्टिकल करेगा उतनी जल्दी वो जा सकता है घर को और फिर फाइनल एग्ज़ाम की तैयारी करेगा। फिर प्रैक्टिकल्स के बाद तो आपको छुट्टियाँ हो जाती हैं, मतलब एग्ज़ाम तक। फिर सीधे आपने डेट शीट देखनी है ऑफिशियल वेबसाइट पे और पेपर देने चले जाना है अब अप्रैल को, जब भी होंगे, मई जून जुलाई जब भी। और एक और बात कि जो आपका फाइनल प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, इसमें ये जो ग्राफ है ये अपने पेन से बनाने हैं, बॉल पेन से, ठीक है। पेंसिल का यूज़ बिल्कुल नहीं होगा, सिर्फ पेन का ही काम है सारा का सारा, और ठीक ढंग से बनाने हैं, ठीक है। ग्राफ पेन से साफ सुथरे, हाथ लगा के ख़राब नहीं करना है, ओके। तो इस तरह से है ये। और ये वीडियो S P U H P दोनों के लिए है, मैं भी बोल रही लास्ट में, ऐसा ही होता है ये। अब थोड़ा आपका वेरी कर सकता है बट यही होता है, ठीक है। और थर्ड ईयर में ना एक कंप्यूटर बेस्ड होंगे शायद प्रैक्टिकल इस तरह से, वैसे हमें नहीं थे ये करवाए, हमें नहीं करवाए गए। तो इस तरह के प्रैक्टिकल होंगे किसी को तो उसको चाहिए होंगे ये वाले नोट्स वगैरह, पता नहीं किस काम आएंगे मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, दे दूँगी, ठीक है। आप देख लेना जिनके होंगे थर्ड ईयर वाले quantum mechanics के। और वाइबा में क्या करना है, जो प्रैक्टिकल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनता हो उसको पढ़ के जाना है, ठीक है। और ये बातें तो मैं अभी बता रही हूँ, देखो अभी जनवरी मंथ भी है, फेब्रवरी है, दो महीने हैं, दो महीने तक प्रैक्टिकल भी हो जाएंगे, कम ही प्रैक्टिकल होंगे वैसे भी आपको करवाए होंगे, तो वो कर लेने हैं, ठीक है, पढ़ना है उनको जनवरी में पढ़ लेना है एक बार, फरवरी में प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम के पहले पढ़ लेना, दो तीन दिन होंगे छुट्टियाँ जो भी होगा, लिख लिख के पढ़ना है पर। और ये इसका कंक्लूज़न क्या निकलता है सब कुछ का, तो सब कुछ का कंक्लूज़न ये निकलता है कि अपनी प्रैक्ट मतलब क्या करना है, अटेंडेंस ठीक ढंग से रखा करो अपनी, और मतलब प्रैक्टिकल लगाया करो, प्रैक्टिकल लिखा करो, उसको चेक करवाया करो, प्रैक्टिकल फाइल हमेशा आपकी चेक होनी चाहिए, साइन होने चाहिए टीचर के, और जो प्रैक्टिकल करते हो उसकी इंफॉर्मेशन हुआ करनी चाहिए आपको, ठीक है। और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में कैलकुलेटर लेके जाना है और जो है आपने पढ़ने हैं वो प्रैक्टिकल। वैसे जो बच्चे प्रैक्टिकल करते हैं ना क्लास में, वही कर सकते हैं प्रैक्टिकल, इसीलिए प्रैक्टिस किया करो प्रैक्टिकल्स की, ऐसे नहीं बैठा रहा करो आलसियों की तरह लापरवाही करके बैठे रहते हैं बच्चे, दो मतलब बहुत कम बच्चे करते हैं प्रैक्टिकल क्लास में, और उनको ही आता है प्रैक्टिकल, फिर उनको लगते हैं उस टाइम पूछने, बच्ची दसी दे, बच्ची दसी दे, क्या चली जाना, दस दे कियां करना है ना, मतलब अब अपना प्रैक्टिकल करना है कि उनको बताने लगना उस दिन फाइनल प्रैक्टिकल के टाइम लगते हैं पूछने, जब आप कर रहे होते हो ना अपना प्रैक्टिकल तो साइड से आ रहे होते हैं कभी कोई कभी कोई बोलने भी बता दे प्रैक्टिकल कैसे करना, क्या करना क्या नहीं, तो अब अपना प्रैक्टिकल करो जल्दी से और चलते बनो वहाँ से, है ना। जब टाइम था तब वो बैठे रहते थे, सामान भी नहीं लाते थे, कुछ भी नहीं करते थे, फिर ऐसा ही होगा ना अब। अब टीचर भी डांटता रहता है फिर ऐसे बात करें। और हाँ, चीटिंग मत करना, फ़ोन भी अलाउड नहीं होते हैं, ठीक है, कैलकुलेटर अलाउड होता है, कैलकुलेटर लेके जाना है कैलकुलेशन के लिए, फ़ोन का यूज़ नहीं करना, ओके, ठीक है, एंड बेस्ट ऑफ लक।